नमस्कार, मेरा नाम Anuj Shukla है और इस वक्त आप Capital TV पर देख रहे हैं Untold Story का नया ताजा एपिसोड, जिसमें तथ्यों, सबूतों और तर्कों के जरिए तमाम स्थापित मनगढ़ंत धारणाओं को तहस-नहस किया जाता है। Rahul Gandhi की जाति को लेकर जारी सीरीज का यह दूसरा पार्ट है। पहले एपिसोड में हमने इंदिरा और फिरोज के पॉइंट ऑफ व्यू से Rahul Gandhi की हिंदू जाति का पता करने की कोशिश की थी और हम नाकाम रहे। दूसरे पार्ट में हम Jawaharlal Nehru के पॉइंट ऑफ व्यू से राहुल की जात पता करने का प्रयास कर रहे हैं, जिसका सबसे अहम सूत्र दिल्ली का आखिरी Kotwal है। तीसरे पार्ट में हम इसी तरह सोनिया गांधी के पॉइंट ऑफ व्यू से चीजों की पड़ताल करेंगे। पहला पार्ट अगर आप देखना चाहें तो Untold Story के प्लेलिस्ट में आपको एपिसोड्स मिल जाएंगे। आज दूसरे पार्ट में हम Nehru के सत्ता की गोद में पैदा हुए Rahul Gandhi की रहस्यमयी बैकग्राउंड का पता लगाने का प्रयास करेंगे। सवाल वही है जो बार-बार पूछा जाता है, राहुल की जाति क्या है, Nehru की जाति क्या थी, उनका परिवार क्या था, क्या देश Nehru के पारिवारिक बैकग्राउंड का पूरा सच जानता है या उन्होंने जो कहा, जो उनके हवाले से कहा गया, लोगों ने उसी को सौ फीसद सच मान लिया। Nehru का बैकग्राउंड क्या था, यह सवाल ज्वलंत है, बर्निंग क्वेश्चन है। दोस्तों, Nehru ने अपनी आत्मकथा में अपने परिवार के बैकग्राउंड को लेकर जो विवरण दिए, आगे उन्हीं तथ्यों को स्टेब्लिश कर दिया गया। जो स्टेब्लिश तथ्य निकला उसका आधार Nehru की अंग्रेजी में आई आत्मकथा यानी Jawaharlal Nehru एन ऑटोबायोग्राफी थी। आत्मकथा साल 1936 में आई थी। Nehru ने इस किताब को भी जेल में ही रहते हुए लिखा। Nehru की पूरी आत्मकथा अंग्रेजी में भारत सरकार की website Indian culture dot G O V dot in पर आप पढ़ सकते हैं। Nehru की आत्मकथा से जुड़ी जितनी भी कहानियां मिलती हैं, असल में सबका आधार इसी किताब में दर्ज तथ्य हैं। Nehru ने अपनी आत्मकथा में अपने बैकग्राउंड को लेकर क्या कहा, पहले उसे जान लें, फिर उनके दावों की सच्चाई का पता लगाते हैं। Jawaharlal Nehru एन ऑटोबायोग्राफी से पहले ही, उसके पहले ही चैप्टर में Nehru अपने परिवार, भाई बहनों और दूसरे रिश्तेदारों का परिचय देते हैं। ब्यौरा देते हुए खुद को कश्मीरी ब्राह्मण और हिंदू बताते हैं Nehru. पेज नंबर 1 के आखिरी पैरा में Nehru बताते हैं कि वे कश्मीरी हैं। 1936 के हिसाब से Nehru बताते हैं कि 200 साल पहले नाम दाम कमाने उनका परिवार घाटी छोड़कर दिल्ली में बस गया था। दिल्ली क्यों और कैसे आ गए, Nehru इसकी वजह भी बताते हैं।
नेहरू कहते हैं कि औरंगजेब के बाद फर्रुखसियार दिल्ली का सुल्तान था। वह मुगलिया सल्तनत के उतार का दौर भी है। राजकौल नाम के नेहरू के एक पूर्वज संस्कृत और फारसी के प्रकांड विद्वान थे। फर्रुखसियार की कश्मीर यात्रा के दौरान राजकौल ने बादशाह का ध्यान आकृष्ट किया और संभावना प्रकट की कि शायद इसी वजह से नेहरू का खानदान 1716 में कश्मीर से दिल्ली आकर बस गया। नेहरू ऐसा कहते हैं अपनी किताब में। नेहरू के मुताबिक उनके पुरखे राजकौल को दिल्ली में एक नहर के किनारे जागीर मिली थी, एक हवेली मिली थी। इसी नहर की वजह से उनका परिवार पहले कौल नेहरू के रूप में विख्यात हुआ, जो आगे चलकर सिर्फ नेहरू रह गया। बायोग्राफी के पहले चैप्टर में बिल्कुल यही बातें दर्ज हैं। इसी किताब के दूसरे पेज के पहले पैरा में नेहरू ने बताया कि उनके परदादा यानी लक्ष्मी नारायण कौल नेहरू सरकार कंपनी के वकील थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से पहले उनके दादा गंगा, गंगाधर नेहरू कुछ समय के लिए दिल्ली के कोतवाल रहे। गंगाधर नेहरू की मौत 34 वर्ष की आयु में 1861 में हुई थी, यानी सन सत्तावन के विद्रोह के करीब करीब 4 साल बाद। लक्ष्मी नारायण नेहरू गंगाधर नेहरू के पिता थे। नेहरू इसी पेज के दूसरे पैरा में बताते हैं कि सन सत्तावन के विद्रोह की वजह से उनके परिवार को दिल्ली से उखड़कर उत्तर प्रदेश के आगरा आना पड़ा। सत्तावन के विद्रोह में पारिवारिक शिनाख्त के सारे पेपर, सारे कागजात सब कुछ नष्ट हो गए। आगरा में ही नेहरू के पिता मोतीलाल का जन्म होता है। वे वकालत करते हैं और बेहतर जीवन के लिए आगे चलकर प्रयागराज चले आते हैं, जो तब इलाहाबाद था। पहले अध्याय के तीसरे पैरा में नेहरू बताते हैं कि उनके दादा की मौत मोतीलाल नेहरू के जन्म लेने के 3 महीने पहले ही हो गई थी। नेहरू अपने दादा यानी गंगाधर नेहरू का हुलिया भी एक विवरण में देते हैं, जिसका आधार पेंटिंग है। किताब में कई जगह खुद के कश्मीरी और ब्राह्मण होने का दावा करते हैं नेहरू। दूसरे पेज के तीसरे पैरा में नेहरू बताते हैं कि उनके दादा की एक पेंटिंग थी जिसमें वे मुगल दरबार के ड्रेस में नजर आते हैं। उनके हाथ में तलवार है, लेकिन उनका हुलिया कश्मीरी है। इंदिरा गांधी की घनिष्ठ मित्र रही गुजराती मूल की लेखिका पुपुल जयकर ने भी अपनी किताब इंदिरा गांधी के पहले चैप्टर चिनार वैभव के पेज नंबर 3 और 4 में कमोबेश फर्रुखसियार के कश्मीरी दौरे वाली वही कहानी कुछ और संदर्भों को जोड़ करके लिखती हैं, जो नेहरू ने अपनी आत्मकथा में बताई थी। पुपुल जयकर ही नहीं, लगभग सभी इतिहासकारों ने नेहरू के बैकग्राउंड को लेकर वही कहानियां लिखी हैं जो नेहरू ने अपनी आत्मकथा में दर्ज किया है।
आपको बता दूं कि मैंने पुपुल जयकर की किताब का मराठी अनुवाद पढ़ा है, जिसका अनुवाद मराठी के एक बहुत प्रतिष्ठित और वरिष्ठ संपादक पत्रकार अशोक जैन ने किया है। खैर, नेहरू की जीवनी में उनके पारिवारिक बैकग्राउंड को लेकर के नेहरू की बातों को जम्मू कश्मीर के ही एक प्रतिष्ठित इतिहासकार मोहम्मद यूसुफ टैग ने खारिज किया था। मोहम्मद यूसुफ टैग शेख अब्दुल्ला यानी फारूक अब्दुल्ला के पिता की जीवनी आतिश ए चिनार के संपादक थे। यह जानकारी मुझे द लल्लन टॉप की एक खबर से मिली, जिसमें स्थापित कर दिया गया कि गंगाधर नेहरू ही दिल्ली के आखिरी कोतवाल थे और नेहरू को मुस्लिम साबित करने वाले तमाम तथ्य जो सामने आते हैं वो झूठे हैं। मोहम्मद यूसुफ के मुताबिक फर्रुख शियार कभी कश्मीर आया ही नहीं था। वह कहते हैं कि नेहरू सरनेम कश्मीर के नुहार या त्राल का हो सकता है। कई और प्रतिष्ठित वेबसाइट्स ने भी अपने फैक्ट चेक में लगभग यही बातें साबित की हैं। अब यहां बड़ा सवाल है कि क्या नेहरू कश्मीर से परिवार के विस्थापन की एक मनगढ़ंत कहानी सुना रहे थे अपनी किताब में? और जब कहानी मनगढ़ंत थी तो किसी ने दिल्ली के आखिरी कोतवाल से जुड़े तमाम तथ्यों को जानने की कोशिश क्यों नहीं की, जो बिल्कुल असंभव नहीं था, थोड़ा मुश्किल काम जरूर था। और दूसरा सवाल यहां यह भी है कि अगर नेहरू अपनी किताब में मनगढ़ंत कहानी सुना रहे हैं तो परिवार के बारे में दी गई उनकी तमाम दूसरी जानकारियों को किन तथ्यों के आधार पर सही माना जाए। जाहिर है कि इसका आधार प्रोपेगेंडा नहीं हो सकता, बल्कि वही तथ्य होंगे जो स्टैब्लिश किए जा सके। शेख अब्दुल्ला की जीवनी के संपादक मोहम्मद यूसुफ के कहे का सीधा मतलब है कि नेहरू ने फर्रुख शियार का संदर्भ देकर के कुछ छिपाया। अब सवाल है कि आखिर नेहरू ने क्या छिपाया और गंगाधर नेहरू कौन थे, उनके पुरखे कौन थे। भारत विभाजन की जमीन तैयार हो जाने के बाद पारिवारिक बैकग्राउंड छिपाना तो भारत में एक तरह का फैशन दिखता है। शाहरुख खान भी कहते हैं कि उनके पूर्वज पाकिस्तान के पेशावर से नहीं थे बल्कि कश्मीरी थे और सदियों पहले पाकिस्तान आकर के बस गए थे। शाहरुख बताते हैं कि उनकी दादी मां कश्मीरी थी। ऐसा हो सकता है क्योंकि अल्लामा इकबाल भी कश्मीरी ब्राह्मण था जो पाकिस्तान में बस गया था, उसके पुरखे बस गए थे। चूंकि इकबाल का परिवार आज की तारीख में पाकिस्तान में है तो मुस्लिम अमीरात में आइडेंटिटी का सवाल नहीं है, मगर भारत में दोहरी पहचान पर बातचीत जरूरी हो जाती है। बॉलीवुड के कई दूसरे नामचीन मुस्लिम सितारे तो हिंदू नाम लेकर काम करते थे, आप इस बात को जानते ही होंगे। खैर, अपनी किताब में जैसा नेहरू कह रहे हैं, हो सकता है कि नेहरू का भी परिवार शाहरुख और अल्लामा के परिवार की तरह कश्मीर से निकलकर दिल्ली में बस गया हो, जैसे उनका परिवार पाकिस्तान में बस गया था। लेकिन सवाल बना रहेगा कि नेहरू ने अपनी आत्मकथा में जो बताया, क्या उसे सच मान लिया जाए?
दोस्तों, सीरीज के लिए नेहरू की पारिवारिक जड़ों को तलाशते हुए एक्स पर एक बहुत दिलचस्प चीज हाथ लगी। अभी कुछ ही हफ्ते पहले एक थ्रेड में पत्रकार और फैक्ट चेकर विजय पटेल ने नेहरू की जाति को लेकर उस बिंदु यानी दिल्ली के आखिरी कोतवाल को लेकर पड़ताल की तो उन्हें कई हैरान करने वाले तथ्य मिले। नेहरू परिवार की वह सच्चाई जो सत्तावन की जंग से पहले कहीं नजर नहीं आती। हालाँकि अलग-अलग दस्तावेजों, किताबों में मिले सूत्रों को जोड़कर रहस्य सुलझाया जा सकता है। नेहरू ने अपनी आत्मकथा में दादा गंगाधर नेहरू को दिल्ली का आखिरी कोतवाल बताया। दिल्ली पुलिस की वेबसाइट पर भी दिल्ली के आखिरी कोतवाल के रूप में गंगाधर नेहरू का ही जिक्र है, लेकिन दिल्ली पुलिस की वेबसाइट पर यह जानकारी कहां से मिली, इसका कोई सोर्स नहीं दिया गया है। लोगों ने भी इसे नहीं चेक किया। हो सकता है कि दिल्ली पुलिस ने भी गंगाधर नेहरू वाला तथ्य नेहरू की आत्मकथा से ही उठाया हो। विजय पटेल ने नेहरू के दावों की जांच के लिए नेशनल आर्काइव के कुछ सरकारी गोपनीय डॉक्यूमेंट भी खोज करके निकाले, उन्हें मिले। डॉक्यूमेंट के तथ्य सचमुच हैरान करने वाले हैं और स्टेब्लिश कर देते हैं कि दिल्ली का आखिरी कोतवाल सैयद मुबारक शाह खान था। दिल्ली के आखिरी कोतवाल सैयद मुबारक शाह खान का एक आदेश भी आप इस वक्त स्क्रीन पर देख सकते हैं जो उर्दू में है। जून अठारह सौ सत्तावन के एक डॉक्यूमेंट में दिल्ली के आखिरी कोतवाल सैयद मुबारक शाह खान के नाम से जारी और आदेश भी मिलते हैं। यह दस्तावेज भारत के राष्ट्रीय अभिलेखागार से जारी गोपनीय दस्तावेजों में भी उपलब्ध है। जून अठारह सौ सत्तावन और अगस्त अठारह सौ सत्तावन के इन दोनों आधिकारिक डॉक्यूमेंट के आधार पर साफ हो जाता है कि दिल्ली का आखिरी कोतवाल सैयद मुबारक शाह खान ही था, कोई गंगाधर नेहरू नहीं था। आधिकारिक दस्तावेजों के अनुसार जून अठारह सौ सत्तावन और अगस्त अठारह सौ सत्तावन में सैयद मुबारक शाह खान दिल्ली का कोतवाल था। अठारह सौ सत्तावन के गदर की अवधि 10 मई अठारह सौ सत्तावन से लेकर 1 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन तक थी। नेशनल आर्काइव के डॉक्यूमेंट से नेहरू की आत्मकथा में इस दावे के को तथ्यों के पैमाने पर खारिज कर देते हैं कि गंगाधर नेहरू, जो Jawaharlal Nehru के दादा थे, वह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से ठीक पहले दिल्ली के कोतवाल नियुक्त किए गए थे, यानी वे दिल्ली के अंतिम कोतवाल थे। यह खारिज हो जाता है। सैयद मुबारक शाह खान ही दिल्ली का आखिरी कोतवाल था। यह तथ्य द लास्ट मुगल नाम की एक किताब में भी मिल जाता है। सत्तावन के विद्रोह के वक्त दिल्ली का बादशाह बहादुर शाह जफर था और द लास्ट मुगल नाम की किताब में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भूमिका को लेकर तमाम रिकॉर्ड और लिखित विवरण दर्ज हैं, मिलते हैं। किताब में यह भी पुष्ट है कि सैयद मुबारक शाह खान दिल्ली का अंतिम कोतवाल था, जिसे मुईन उद्दीन हुसैन खान को हटाकर कोतवाल बनाया गया था। चीजों को आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे।
मोइन उद्दीन हुसैन खान के नाम पर विशेष ध्यान देना आप लोग। मजेदार यह है कि मोइन उद्दीन हुसैन खान लोहारू परिवार से था। यह नेहरू जैसा लगता है। जैसे इंदिरा गांधी की बुआ कृष्णा हठी सिंह फिरोज गांधी के बारे में लिखती हैं, उनकी जाति घांडी से गांधी बदलने को लेकर के, कि पारसियों का घांडी अपभ्रंश में गांधी हो गया। हो सकता है कि लोहारू भी इसी तरह बदल करके नेहरू हो गया। वैसे यह भी कम मजेदार नहीं है कि विद्रोह का दमन करने के दौरान अंग्रेजों ने लगभग सभी मुगलिया अफसरों को मार दिया था, मगर ये दोनों पूर्व कोतवाल दिल्ली से भागने में सफल हो गए, ठीक वैसे ही जैसे नेहरू के अनुसार गंगाधर नेहरू आगरा चले आए थे। नेहरू ने अपनी आत्मकथा में यह भी लिखा है कि सत्तावन के विद्रोह में उनके परिवार के सभी कागजात, कागजात नष्ट हो गए। उनके दादा गंगाधर नेहरू दिल्ली छोड़कर आगरा चले आए, लेकिन वही नेहरू उसी किताब में बताते हैं कि गंगाधर की एक पेंटिंग बच गई थी। शिनाख्त के दूसरे कागजात नष्ट हो जाते हैं लेकिन पेंटिंग बच जाती है। यह भी कम कमाल की चीज नहीं है। बावजूद कि नेहरू की आत्मकथा को छोड़ दिया जाए तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से जुड़े किसी भी दस्तावेज और किताब में जहां विद्रोह का ब्यौरा है उसमें किसी भी गंगाधर नेहरू का नाम नहीं मिलता। क्या यह संभव है कि गंगाधर नेहरू दिल्ली के कोतवाल थे मगर उनका किसी भी दस्तावेज में जिक्र ही ना आए? यह सोचने वाली बात है। और यह भी कि दिल्ली में किसी और नाम के हिंदू कोतवाल का भी संदर्भ नहीं मिलता। स्क्रीन पर गंगाधर नेहरू का जो चित्र है जिसमें वह मुगलों की तरह कपड़े पहने हुए दिख रहे हैं, एक हिंदू पंडित की तरह नहीं। हालांकि नेहरू ने अपने दादा के हुलिया का विवरण मुगल पोशाक में एक Kashmiri Pandit के रूप में अपनी किताब में दिया है, जिसका जिक्र पहले ही किया गया, वीडियो की शुरुआत में आपने उसको सुना होगा। इंदिरा के हवाले से पुपुल जयकर ने भी चिनार वैभव वाले चैप्टर में पेज नंबर चार के पहले पैरा में इसे और स्पष्ट करती हैं। गंगाधर नेहरू के रूप में Kashmiri Pandit ने मुगल दरबार में पहनावे, बोलचाल, लिखाई वगैरह के मामले में मुगलों की संस्कृति को स्वीकार कर लिया था, लेकिन उनके घर की स्त्रियां अपनी मूल संस्कृति को मानती थी और पहले की तरह ही घर में हिंदू तरीकों से पूजा पाठ हो रहा था। अब सवाल है कि जब दिल्ली का कोतवाल सैयद मुबारक शाह खान था, आखिरी कोतवाल, फिर नेहरू ने अपनी किताब में झूठ क्यों बोला कि गंगाधर नेहरू आखिरी कोतवाल थे? आखिर नेहरू अपनी आत्मकथा में क्या छिपा रहे थे? नेहरू ने अपनी तमाम किताबों में कई झूठे संदर्भ दिए जो बाद में भारत के दुर्भाग्य की वजह बन गए। बहुत लंबा सिलसिला है। अगर नेहरू के दादा दिल्ली के आखिरी कोतवाल थे तो तथ्य यही साबित करते हैं कि नेहरू मुसलमान ही थे और कुछ नहीं।
यह जरूर हो सकता है कि दिल्ली की बादशाही का ध्यान खींचने के लिए नेहरू के पुरखों ने धर्मांतरण किया हो और सत्तावन के विद्रोह में मुगलिया सल्तनत खत्म होने के बाद फिर घर वापसी कर ली हो, मगर इसका कहीं जिक्र नहीं आता तो यह स्टेब्लिश नहीं हो पाया है। अब अगर नेहरू के आधार पर Rahul Gandhi की जाति तय की जाएगी तो तथ्यों का संकेत क्या है वह मुझे बताने की जरूरत नहीं। दिल्ली के दोनों आखिरी Kotwal मुस्लिम थे, कोई गंगाधर नाम का हिंदू नहीं, और सेकंड लास्ट Kotwal का नाम मोइनुद्दीन हुसैन खान था जो लोहारू परिवार से था। यह जरूर कुछ-कुछ नेहरू के जैसा लगता है। बावजूद कि Rahul Gandhi की जाति के बारे में एक और पैमाना उनकी कैथोलिक मां सोनिया गांधी का भी आता है। तीसरे पार्ट में हम सोनिया गांधी के पॉइंट ऑफ व्यू से समझेंगे कि आखिर Rahul Gandhi की जाति और धर्म क्या है। आज के लिए बस इतना ही। एपिसोड आपको कैसा लगा अपनी प्रतिक्रियाओं में जरूर बताएं। निश्चित ही इस विषय में तमाम चीजें आपको पहले से पता होंगी, लेकिन आप अगर इसे साझा करेंगे, आगे बढ़ाएंगे तो बात दूर तक जाएगी। एपिसोड को लाइक करें, शेयर करें और comment जरूर करें। जल्द मुलाकात होगी। आपका दिन शुभ हो।